नमस्कार, आप देख रहे हैं Doordarshan किसान। मैं हूं मुकुल शर्मा। स्वागत आपका हमारे खास कार्यक्रम विचार विमर्श में। गेहूं के बिना हमारी थाली की कल्पना भी नहीं की जा सकती, खासतौर से उत्तर भारत की अगर हम बात करें, और यही वजह है कि देश में बड़े पैमाने पर इसकी खेती की जाती है। गेहूं की बुआई और उपज साल दर साल बढ़ती ही जा रही है। मई 1965 में लागू अखिल भारतीय समन्वित गेहूं और जौ अनुसंधान परियोजना के बाद इसकी उपज में 848 फीसदी का इजाफा देखने को मिला। इस बार दो करोड़ संतानवे लाख हेक्टेयर से भी अधिक रकबे में गेहूं बोया गया है, जिससे करीब दस करोड़ टन गेहूं की उपज का अनुमान है। अच्छी उपज के लिए बेहतर देखभाल की जरूरत होगी और अच्छे मुनाफे के लिए कटाई उपरांत बेहतर योजना की। तो इस समय गेहूं का कैसे करें पोषण, कैसे करें रोगों से बचाव, कब और कितनी करें सिंचाई, अगर ओलों से हुआ नुकसान तो क्या करें उपाय, कैसे करें कटाई और कैसे करें भंडारण, साथ ही कैसे मंडियों में मिले ज्यादा भाव। ऐसे ही सवालों पर विचार विमर्श करेंगे करनाल स्थित भारतीय गेहूं और जौ अनुसंधान संस्थान से आए चार विशेषज्ञ। इनसे आपको हम परिचय करा देते हैं। कृषि विस्तार प्रभाग के प्रधान वैज्ञानिक डॉक्टर अनुज कुमार जी, साथ ही संसाधन प्रबंधन प्रभाग के प्रधान वैज्ञानिक डॉक्टर आर के शर्मा जी, सस्य विज्ञान के प्रधान वैज्ञानिक डॉक्टर आर एस छोकर जी और पादप रोग विज्ञान के प्रधान वैज्ञानिक डॉक्टर सुधीर कुमार जी।
नमस्कार।
आप सभी का बहुत बहुत स्वागत हमारे इस कार्यक्रम में। लेकिन आज हम विचार विमर्श का सिलसिला शुरू करें उससे पहले नजर डाल लेते हैं इस रिपोर्ट पर।
समय पर बोई गेहूं की फसल में फूल आने लगा है। ऐसे में चौथी सिंचाई कर लें। अगर पौधों में गांठ बन रही है तो तीसरी सिंचाई करनी होगी। पांचवी सिंचाई बालियों में दुग्ध बनने के दौरान करें। मार्च और अप्रैल में अगर तापमान सामान्य से ज्यादा लगे तो एक दो अतिरिक्त सिंचाई कर लेना बेहतर रहेगा। दूसरी ओर जौ की दूसरी सिंचाई गांठ बनने की अवस्था में और तीसरी दूधिया अवस्था में करनी होगी। जौ की फसल के लिए निराई गुड़ाई बहुत असरदार होती है। गेहूं के पौधों की उचित बढ़वार और विकास के लिए पोषक तत्वों की जरूरत होती है। खासतौर से जस्ता और लौह तत्व का विशेष ध्यान रखें। इस समय गेहूं को करनाल बंट लग सकता है। इसकी रोकथाम के लिए बाली बनते समय मैनकोजेब का छिड़काव करें, जबकि पर्ण झुलसा रोग के लिए प्रीपोकेनाजोल का इस्तेमाल करना बेहतर रहेगा। गेरुई या रतुआ की रोकथाम के लिए भी प्रीपोकेनाजोल का इस्तेमाल किया जा सकता है। इसका छिड़काव 15 से 20 दिन के अंतराल पर करें।
रस चूसने वाले कीट चेपा की रोकथाम के लिए इमिडाक्लोप्रिड 200 एसएल या सक्रिय तत्व का छिड़काव खेत के चारों ओर 2 मीटर बॉर्डर पर करें। ज्यादा प्रकोप होने पर पूरे खेत में दवा छिड़कें।
तो जाना आपने इस रिपोर्ट में किस तरीके से देखभाल की आवश्यकता है अगर हम अच्छे उत्पादन की हम बात करते हैं। लेकिन यहाँ सबसे पहले डॉक्टर शर्मा आपके पास मैं आना चाहूँगा। अभी का जो फरवरी का महीना चल रहा है जिसमें तापमान में थोड़ा सा इजाफा हमें देखने को मिलता है, इस दौरान अगेती पछेती गेहूं की हम बात करते हैं, जो समय पर या जिन लोगों ने गेहूं की फसल ली है इस अवस्था में उन्हें किन किन बातों का ख्याल रखना होगा और खासतौर से सिंचाई की अगर बात की जाए वो कब कब उन्हें करनी होगी?
मुकुल जी, उसमें जो तो समय से बीजी गई गेहूँ हैं उसमें तो बालियाँ आ चुकी हैं, जो देरी से बुआई वाली है उसमें बालियाँ आने वाली हैं। इसमें सिर्फ ध्यान यही रखना है कि पानी थोड़ा अब हल्का लगाएँ, क्योंकि हवाएँ चलने का हमेशा अंदेशा रहता है इस समय में। हल्का पानी लगाएँ और ये देख लें कि कहीं तेज़ हवा चलने का, क्योंकि प्रेडिक्शन तो आजकल आ ही रही है मौसम विज्ञान से, तो पानी तभी लगाएँ जब हवा ना चलने का, और ख़ासकर दोपहर बाद लगाएँ, हल्का पानी लगा लगाया जाए।
जी। जी, तो देखिए हल्का जो पानी है वो आप लगा सकते हैं और ना सिर्फ इन बातों का आपको ख्याल रखना होगा बल्कि फरवरी महीने में हमने देखा था यहाँ डॉक्टर शुक्र जो बारिश है वो भी हमें देखने को मिली थी और मानी माना जाता है कहीं ना कहीं ज़्यादा बारिश से जो ऑक्सीजन की कमी होती है इससे एक तरह का जो नुकसान है या हम प्रभाव कह सकते हैं जो हमारी फसल पर पड़ता है, कैसे उस नुकसान से जो हमारे किसान हैं वो बच सकते हैं।
मुकुल जी, जैसा कि जिन किसान भाइयों ने सिंचाई की थी उसके तुरंत बाद बारिश हुई, उन खेतों में देखा गया कि पानी भरा, जहाँ पानी भरा वहाँ थोड़ा सा जो फसल पर है तो यह पीलापन आया। लेकिन जिन किसान भाइयों ने अपने तप्पड़ में या जीरो टिलेज में बिजाई की थी या संरक्षण कृषि में बिजाई की थी, उन खेतों में पानी नहीं भरा और उसका जो कुप्रभाव है वो नहीं मिला। लेकिन जिन खेतों में सबसे पहले चाहिए किसान भाइयों की अगर पानी भरा है तो निकालें, निका, निकासी करें।
जी। हम्म।
फिर भी इसके बाद अगर कुछ पीलापन रहता है फसल में तो किसान भाई उसके उसके नियंत्रण के लिए क्या कर सकते हैं कि जिंक सल्फेट है, एक किलोग्राम जिंक सल्फेट या चार से पाँच किलोग्राम यूरिया मिलाकर स्प्रे कर दें उसे, उससे उनका, उनका पीलापन है वो कम हो जाएगा।
जी। हम्म। बिल्कुल, देखिए आप छिड़काव कर सकते हैं जिससे जो पीलापन है वो कम हो सकता है। और ना सिर्फ बारिश बल्कि डॉक्टर अनुज अगर इस महीने हमने देखा था जो ओले की समस्या है वो भी हमारे किसानों के सामने आई है। ओलों के प्रभाव की अगर बात की जाए, फसलों पे किस तरीके से जो नुकसान है वो पहुंचा और क्या इससे किसी तरह का बचाव जो है वो हमारे किसान कर सकते हैं अपनी फसल के लिए?
अगर बाली की अवस्था में ओला आता है और अगर बालियाँ टूट जाती हैं तो पौधा तो रिकवर नहीं करता है।
हम्म।
लेकिन अगर जो स्थिति जो लेट सोन की वैरायटी है जहाँ पे अभी बाली नहीं आई है, अगर वहाँ पे ओले पड़े हैं तो वहाँ पे निश्चित तौर पे खेत का मुआयना आप करें और हो सकता है तो आप हल्का सिंचाई लगाएँ अगर पहले से पानी नहीं लगाया है तो, और थोड़ा सा अगर आप यूरिया का स्प्रे कर दें, अगर स्टेज पैंसठ दिन से ज़्यादा की है तो आप उसमें अगर यूरिया का भी तीन से पाँच परसेंट यूरिया का अगर स्प्रे कर देते हैं तो पौधा अपने आप थोड़ा सा संभाल लेता है।
हम्म। हम्म। जी।
बाकी अगर ज़्यादा जहाँ ओलावृष्टि हुई है, जहाँ फसल एकदम से बिछ गई है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा कुछ करने की संभावना नहीं बच जाती है।
हम्म। जी, बिल्कुल, यहाँ मानी मान सकते हैं जो नुकसान है उससे बचना मुश्किल है, लेकिन फिर भी समय रहते अगर आप ये सावधानी अपनाएंगे तो काफ़ी हद तक आप नुकसान से अपनी फसल को बचा सकेंगे। साथ ही यहाँ अगर बात की जाए डॉक्टर साहब, क्योंकि तेज़ हवाओं की वजह से भी हमने देखा कि जो फसल है कई बार वो गिर जाती है, क्या यहाँ भी किस तरह का सहारा हम फसल को दे सकते हैं या जो हमारे जो फसल है वो ना गिरे उससे बचाने का कोई तरीका?
फसल ना गिरे इसके लिए तो सबसे अच्छा तरीका यही होता है कि आजकल जब हवा चल रही है तो आप मौसम के पूर्वानुमान के हिसाब से सिंचाई करें।
जी।
और जैसे डॉक्टर शर्मा ने बताया कि आप अगर दोपहर के बाद सिंचाई करते हैं तो अमूमन हवाओं का जो रफ्तार है वो कम हो जाता है दोपहर के बाद, तो सिंचाई आप करें और हल्की करें।
हम्म। जी।
और मौसम का पूर्वानुमान का तो बहुत ध्यान रखें, क्योंकि पिछले एक द, एक सप्ताह से हम देख रहे हैं कि बार बार मौसम में बहुत ज़्यादा बदलाव है, कहीं बहुत तेज़ बारिश हो जा रही है, कभी हवा भी तेज़ चल रही है, तो ऐसी स्थिति में आपको ध्यान रखना है।
जी बिल्कुल। हम्म।
अगर पौधों में बालियाँ आ गई हैं तो भी गिरने की संभावना उतनी ज़्यादा नहीं है जब तक दाना उसमें भरने नहीं लगे। जब दाना भरने लगता है तब पौधा ऊपर से भारी होता है, तभी ज़्यादा गिरने की संभावना है।
हम्म। जी।
लेकिन पानी की मात्रा का हमेशा आपको ध्यान रखना पड़ेगा। अब से जो भी आगे की अवस्था आ रही है कि उसमें आप कम से कम पानी लगाएं आवश्यकता के हिसाब से।
हम्म। बिल्कुल, देखिए हल्की सिंचाई आप रखें, क्योंकि इसकी वजह से अगर आप ज़्यादा पानी ज़्यादा सिंचाई करेंगे तो उसकी वजह से आपको नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। और ना सिर्फ बारिश, ओला या हम सिंचाई की यहाँ बात कर रहे हैं, इसके अलावा कई तरह के कीट या रोग जो हैं हम कह सकते हैं वो भी फसल को नुकसान पहुँचाते हैं। इस बारे में डॉक्टर सुधीर आपसे हम जानना चाहेंगे। हमने रिपोर्ट में भी देखा किस तरीके से चेपा या माहू कीट का अगर खासतौर से बात की जाए, किस तरीके से हम मान सकते हैं कि इनकी वजह से जो फसल है वो प्रभावित होती है और इनकी पहचान हमारे जो किसान हैं वो कैसे कर सकते हैं, प्रति पौध कितने कीट हैं, कब छिड़काव करना है, इस बारे में हम चाहेंगे अगर आप जानकारी दें।
देखिए मुकुल जी, जो माहू है छोटा, वो हल्के हरे रंग से गहरे हरे रंग के छोटे जीव होते हैं और जो पत्तियों के ऊपर और बाली के ऊपर भी बैठ कर गुच्छे में बैठते हैं और रस चूसते हैं, जिससे फसल को पोषण कम मिलता है और उसमें कमज़ोर हो जाती है, पैदावार कम होती है।
जी। जी। हम्म।
तो इसके लिए और इसके अलावा ये जब रस चूसते हैं वो फसलों का, उसके बाद उसमें से धीरे एक हनी ड्यू होता है, एक चिपचिपा पदार्थ होता है जो कि सिक्रेट करते हैं, निकालते हैं। उसके बाद वो पत्तियों में फैलता है, वहाँ दूसरी फंगस आने के भी चांस हो, जिससे पौधों की प्रकाश संश्लेषण की क्षमता कम होती है और इस तरह इसमें नुकसान ज़्यादा होता है। तो ये इसके पैदा उसकी रोकथाम के लिए क्या करना चाहिए कि तो हमें पहले से ही नत्रजन की जो एकदम संतुलित मात्रा है उतनी ही प्रयोग करनी चाहिए, ज़्यादा मात्रा में नत्रजन ना दें, जिससे पौधों में ग्रोथ ज़्यादा होगी और एफिड एफिड का प्रकोप ज़्यादा होगा।
हम्म। जी।
इसके अलावा अगर एफिड आ गए हैं तो उसका है कि कभी भी उसके लिए 10 एफिड प्रति जो है टिलर कहते हैं, जिसको कल्ला कहते हैं, वो होने के बाद ही दवाई का इस्तेमाल करें, उससे पहले ना करें।
हम्म। जी।
और सबसे पहले इसमें एक दवा है इमिडाक्लोप्रिड, 100 से 200 एम एल लेके उसको पहले खेत के बाउंड्री पे स्प्रे करें, जिससे उसके अंदर के जो मित्र कीट हैं जैसे लेडी बर्ड बीटल, वो भी उसको खा के उसकी पॉपुलेशन को कम रखेंगे।
जी। हम्म। जी, प्रति हेक्टेयर के लिए यानी इतनी मात्रा सही रहेगी।
हाँ, इसमें ये चीज़ है
जी।
इस
कि जैसे जो एफिड की कॉलोनी है वो खेत खेत के बॉर्डरों से बनना शुरू होती है।
हम्म।
तो अगर किसान अमूमन अपने खेत का निरीक्षण करता रहता है तो उसको पता चल जाता है कि हमारे खेत में एफिड आने लगा है।
जी।
तो उसमें अगर आप 10-15 एमएल दवाई लेकर के एक या दो टंकी पानी में आप किनारों से ही स्प्रे कर देते हैं तो ऑटोमेटिकली आप इसका नियंत्रण कर सकते हैं।
हम्म। जी बिल्कुल, लेकिन इसके साथ साथ क्या डॉक्टर ने जो माहू और चेपा की हमने बात की, इसके अलावा भी कोई ऐसे कीट हैं जो हमारी गेहूं की फसल को नुकसान पहुंचाते हैं?
बहुत सारी बीमारियां भी हैं, कीट भी हैं, एक पिंक स्टेम बोरर भी है जो आता है और डॉक्टर सुधीर इसके बारे में ज़्यादा आपको बता पाएंगे।
जी। जी।
देखिए, इसके अंदर एक पिंक स्टेम बोरर रहता है जो कि उसके मेन स्टेम में खाता है, तो उससे पौधे के जो बीज का सबसे बीज का है वो पीला होकर सूख जाता है और जब हम उसको खींच के निकालेंगे तो उसमें वो कटा हुआ दिखाई देगा और उसको खोलने पे पता चलेगा कि वहाँ एक लार्वा है, तो इसको पिंक स्टेम बोरर कहते हैं। इसके लिए यह है कि पहले इसमें जितने भी वो जिसको हम डेड हार्ट कहते हैं, जो बीज का कल्ला सूख जाता है उसको निकाल, तो उनको निकाल के इकट्ठा करके जला सकते हैं, जला दें।
जी।
और उसके बाद अगर उसमें है दवा का छिड़काव कर सकते हैं।
हम्म।
उसके लिए हमें क्विनॉलफॉस दवा आती है, उसमें 1200 मिलीलीटर प्रति हेक्टेयर के हिसाब से उसमें छिड़काव करें उसके बचाव के लिए।
जी बिल्कुल, इसके साथ साथ करनाल बंट की अगर बात की जाए डॉक्टर साहब, क्योंकि ये भी जो किसान हैं उनके लिए भी एक समस्या कभी कभी ये सामने आती है, किसान कैसे इसकी पहचान कर सकते हैं, उसका निदान क्या क्या?
देखिए, करनाल बंट की समस्या है कि करनाल बंट को खेत में पहचानना बहुत ही मुश्किल है, पहचान में नहीं आता, क्योंकि ये बीमारी आपके बीज के साथ रहती है और आपके ज़मीन के अंदर रहती है, इसलिए उसको उस टाइम पहचानना बहुत मुश्किल है।
हम्म।
जब हम थ्रेसिंग कर लेते हैं, दाने निकालते हैं, तब उसमें पता चलता है कि करनाल बंट से इन्फेक्टेड है। तो करनाल बंट में जो दाने के अंदर सब काला पाउडर बन जाता है और उसको खुरचने से उसमें पाउडर निकलता है, पाउडर टाइप, तो ये करनाल बंट की पहचान।
जी। हम्म।
तो इसके लिए सबसे ज़्यादा है कि आप बचाव ज़्यादा ज़रूरी है।
जी।
इसके लिए जो आपके लिए क्षेत्र के लिए संतुलित किस्में हैं उसका चुनाव करें बुआई के लिए।
हम्म।
इसके बाद आप इसमें जो उर्वरक देते हैं उसमें खास तौर से फास्फोरस और पोटास भी जितनी आपकी संतुलित मात्रा है उतना प्रयोग करें उसके अंदर।
हम्म। जी बिल्कुल, यानी
मतलब ज़्यादातर किसान भाई केवल नत्रजन का प्रयोग करते हैं, जबकि यहाँ जो भी संतुलित है फास्फोरस और पोटास उसका भी प्रयोग करें।
हम्म। हम्म।
इसके अलावा ख़ास तौर से फरवरी माह में अगर लास्ट में जब आपके कल्ले निकल रहे हैं, आधी बाली निकले, पचास परसेंट अगर बाली निकले, उस टाइम अगर बारिश होती है तब एक, एक दवा है प्रोपेकेनाजोल, उसका वन एम एल वन लीटर में, ताकि दो सौ एम एल पर एकड़ के हिसाब से उसका छिड़काव करें।
जी। हम्म। हम्म।
अगर बालियां पूरी तरह निकल गई हैं तो दवा के छिड़काव की ज़रूरत नहीं है।
जी। हम्म।
और बालियां अगर अभी निकलने में टाइम है बूट स्टेज में, तब भी इसकी ज़रूरत।
हम्म।
अगर 50% बालियां निकल गई हैं तब अगर बारिश होती है तभी इसके छिड़काव करने की ज़रूरत है।
अगर आपकी फसल बीज के लिए है, जैसे आप जो भी किसान भाई बीज के लिए कर रहे हैं या जो बीज उत्पादक हैं, तो इसमें दो स्प्रे तो निश्चित तौर पे करें।
बिल्कुल। जी। हम्म।
अगर डॉक्टर सुधीर भी बताएंगे इसके बारे में कि इसमें दो स्प्रे करना बहुत ज़रूरी है, तब जाकर के आपका बीज जो है वो एकदम शुद्ध होगा, उसमें कोई भी करनाल बंड का इन्फेक्शन नहीं होगा।
जी। हम्म। बिल्कुल डॉक्टर अनुज, लेकिन जैसा भी डॉक्टर सुधीर ने हमें बताया कि अक्सर जो किसान हैं ज़्यादा मात्रा में जो संतुलित मात्रा है या संतुलित मात्रा है उसका ख्याल नहीं रखते, कहीं इस वजह से एक जो लागत है, आपको नहीं लगता जो लागत काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है खेती के लिए?
निश्चित तौर पे जो भी दवाइयों का प्रयोग है या उर्वरक का प्रयोग है या खरपतवार नाशी है, कीटनाशी है, इसमें बहुत कॉस्ट लगता है।
हम्म।
एक तो उस दवाई की कीमत है वो, और ऊपर से उस पर आपको जो मजदूरी हमारी लगती है वो, तो इन दोनों बातों का हमको ध्यान रखना चाहिए।
हम्म।
इसलिए जो इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट है, जिसमें आपका बीज उपचार से लेकर के और फिर खरपतवार नियंत्रण, और फिर बाद में कोई अगर बीमारी आती है या कोई कीड़ा दिखाई देता है और उसका भी स्तर अगर आर्थिक नुकसान से कम है तो नहीं प्रयोग करना है, अन्यथा आपका खर्चा बढ़ता जाएगा।
जी। हम्म। जी।
और कई बार किसान को पता भी नहीं होता है, साथी किसान के खेत में कोई बीमारी आ गई या कोई कीड़ा आ गया और किसान स्प्रे करना शुरू कर देता है इस ये सोच करके कि उस किसान ने किया है तो मुझे भी करना है, तो इससे हमारी लागत बढ़ती जाती है।
हम्म। बिल्कुल।
और जो उत्पादन के बाद जो आपको लागत मूल्य मिलना है, आपको जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस मिलना है, वो तो अठारह सौ चालीस रुपये ही है। तो आप प्रति एकड़ या प्रति हेक्टेयर के हिसाब से जितना ज़्यादा खरपतवार नाशी का प्रयोग करेंगे या दूसरी दवाइयों का प्रयोग करेंगे, वो निश्चित तौर पे आपको लागत में बढ़ाता जाएगा, इसलिए आपकी जो फ़ायदे की बात हो वो कम होती चली जाएगी।
हम्म। जी बिल्कुल, देखिए इस बात को हमें समझना होगा। अगर लगातार हम ज़्यादा खर्च करते हैं अपनी फसल पर, लागत अगर हमारी बढ़ रही है तो शायद उम्मीद के मुताबिक जो मुनाफा है वो हमें नहीं हो पाएगा। और सरकार भी हर स्तर पर कोशिश कर रही है जो लागत है उसको पहले कम किया जाए, लेकिन कहीं ना कहीं समस्याएं जो रहती हैं उनको लेकर किसान परेशान होते हैं और सोचते हैं कि ज़्यादा अगर चाहे वो कीटनाशी की हम बात करते हैं या दूसरे जो कह सकते हैं जो देखभाल के दौरान सावधानी जो हमारे किसान बरतते हैं, उनका मानना यही कि ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा अगर वो इस्तेमाल करेंगे तो शायद ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है, लेकिन इसके ज़रिए सिर्फ आपकी जो लागत है उसमें इजाफा होता है, जिसकी वजह से मुनाफा भी आपका कम होने लगता है। इसके अलावा गेहूं की अगर बात की जाए डॉक्टर साहब, इसमें दीमक और चूहों की भी एक कह सकते हैं समस्या रहती है, इसके निजात के लिए क्या तरीका है?
दीमक के लिए तो अगर आप शुरुआती दौर में बात करें तो बीज का उपचार भी करना ज़रूरी होता है और उसमें क्लोरपायरीफॉस चार दशमलव पाँच एम एल प्रति किलोग्राम बीज की दर से हम उसका उपचार भी कर सकते हैं।
जी।
जिस समय हम आ, किसी भी फंजीसाइड से करते हैं उस समय इंसेक्टिसाइड क्लोरपायरीफॉस से कर सकते हैं।
और अगर खड़ी फसल में भी अगर इसका प्रकोप आता है तो वहाँ पे तीन लीटर इसकी दवाई करीब 20 किलोग्राम मिट्टी या रेत में मिला करके और हम इसका भी बुरकाव अगर खेत में छिड़काव कर देते हैं तो उससे भी उसका नियंत्रण हो जाता है।
जी। हम्म। जी। बिल्कुल।
रही बात चूहों की, तो इसका प्रकोप अगर आपको दिखाई देता है कि हमारे खेत में है तो जितने भी सजीव बिल हैं उसकी पहचान करना बहुत ज़रूरी है कि जहाँ पे चूहे छुपते हैं।
हम्म। हम्म।
तो जितने भी अगर खेत के अंदर बिल हैं उनको पहले आप भरिए, एक बार भर देते हैं, फिर अगले दिन आप उसको देखिए कि किन किन बिलों से फिर से वो मिट्टी बाहर आ गई है, इसका मतलब उसमें चूहे थे।
जी। हम्म।
उसके बाद आप जिंक फॉस्फाइड नाम की एक दवा आती है जिसका तीन से चार ग्राम दो किलोग्राम आटा में मिला करके उसकी गोलियां बनाइए और उनको उन उन बिलों में फिर से डाल दीजिए।
हम्म।
और ये प्रक्रिया तीन चार दिन खेत में अलग अलग पॉकेट्स में अगर आप इसको रिपीट करते हैं तो निश्चित तौर पे चूहों की समस्या का समाधान आपको निकल जाता है।
जी।
और इसी दवाई का प्रयोग भंडारण के दौरान भी अगर चूहों का प्रकोप है तो ये इन्हीं गोलियों को आप भंडारण में भी आप डाल करके इसका नियंत्रण कर सकते हैं।
ज़ाहिर तौर पर देखिए किस तरीके से इसका नियंत्रण जो एक समस्या रहती है किसानों के लिए दीमक और चूहे की, वो भी अगर आप चाहें तो काफ़ी हद तक उनकी रोकथाम आप कर सकते हैं। यहाँ डॉक्टर शर्मा आपसे भी हम जानना चाहेंगे, क्योंकि जो खाद्य सुरक्षा के लिए अगर लिहाज से देखा जाए गेहूं की फसल काफ़ी महत्वपूर्ण है, लेकिन वहाँ पर अगर हम बात करते हैं पोषक प्रबंधन की, उस नज़रिए से अगर हम देखें, क्योंकि किसानों की कभी-कभी इस तरह की समस्या आती है कि जो बाली है वो सही से नहीं आ पाई है, दाना उतना अच्छा नहीं आ पाया, इसके लिए उन्हें शुरुआत से किन बातों का ख्याल रखना चाहिए और अब की जो अवस्था है उसमें वो क्या कर सकते हैं?
आ, किसान भाइयों, सबसे पहले तो ये है कि शुरुआत से ही, जैसे पहले बचत की बात हो रही थी, सबसे पहले बचत तो आप जुताई पे कर सकते हैं, जीरो टिलेज से बिजाई करें या जो संरक्षण खेती है उस तरह से बिजाई करें, उससे बचत होगी।
हम्म।
और खाद जो है, जो संतुलित मात्रा है वही डालें, उससे कम मत डालें। जैसे देखा गया है किसान ज़्यादातर पोटाश नहीं डालते, कई जगहों पे पोटाश की भी कमी आने लग गई है।
हम्म।
नाइट्रोजन, पोटाश और फास्फोरस जो संतुलित मात्रा है उसका प्रयोग करेंगे तो ये जो समस्या आपने बताई है कि बालियां ठीक से नहीं आ रही हैं, वो है वो नहीं आएगी।
जी। हम्म।
तो इसके साथ ही वो कब डालनी है, कैसे डालनी है, वो भी एक ध्यान रखना पड़ेगा।
जी।
जिसमें फास्फोरस और पोटाश है और थोड़ा सा नाइट्रोजन जो है वो बिजाई के टाइम पे डालिए, उसके बाद पहले पानी और दूसरे पानी पे।
हम्म।
ज़्यादातर देखा गया है कि किसान पानी के बाद जो है नाइट्रोजन को डालते हैं, यूरिया को छिड़काव करते हैं।
जी।
हमने ये पाया है कि छिड़काव अगर यूरिया का पहले करें, पानी से जब पानी लगाने लगें खेत में उसी समय पे किया जाए तो चार से पाँच प्रतिशत उसमें पैदावार बढ़ती है और उससे आमदनी भी बढ़ेगी किसान की।
हम्म। जी बिल्कुल।
तो ये थोड़ी सी कुछ बातें हैं जिससे अगर हम ध्यान में रखेंगे शुरू से ही तो बहुत बढ़िया फसल आती है।
हम्म। जी बिल्कुल।
जैसे डॉक्टर शर्मा ने भी बताया, हमें जो समेकित पोषण पर प्रबंधन करना चाहिए, इसमें जैसे फसल अवशेष हैं, हरी खाद है, गोबर की खाद है, अगर हम इनका प्रयोग करेंगे तो किसान भाइयों को पैदावार भी अच्छी मिलेगी और जैसा कि देखा गया कि जो माइक्रो न्यूट्रिएंट है, सूक्ष्म तत्व है, इनकी कमी पाई जाती है कुछ क्षेत्रों में, तो उनकी कमी भी नहीं आएगी और किसानों को अच्छी पैदावार मिलेगी।
जी। हम्म। जी। बिल्कुल, देखिए अच्छा उत्पादन आपको मिल सकता है, अच्छी पैदावार आपको मिलेगी। ना सिर्फ एक सही प्रबंधन जो है वो आपको अपनाने की आवश्यकता है, लेकिन फ़िलहाल की जो स्थिति अगर वहाँ पर और कुछ ऐसी बातें जिनका ख्याल आपको रखना है, इस बारे में भी हम बातचीत यहाँ पर अपनी जारी रखेंगे। लेकिन फ़िलहाल विचार विमर्श में वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी जारी रहेगा विचार विमर्श गेहूँ की देखभाल पर। आप बने रहिए Doordarshan किसान पर।
क्या आप किसी बीमारी से परेशान हैं? चाहते हैं डॉक्टर की सलाह? तो हम हैं आपके साथ। बताएँगे आपको जीने की राह। समस्याएँ आपकी, समाधान देश के मशहूर विशेषज्ञों के। घर बैठे बात करें देश के जाने माने डॉक्टरों से। हमारे लाइव प्रोग्राम स्वस्थ किसान में हर शनिवार शाम छह बजे से सात बजे तक।
तो ब्रेक के बाद आप सभी का एक बार फिर स्वागत विचार विमर्श में। आज हम विचार विमर्श कर रहे हैं खासतौर से गेहूं की देखभाल को लेकर, और आइए इस चर्चा को आगे बढ़ाएँ उससे पहले नजर डाल लेते हैं इस रिपोर्ट पर।
गेहूँ भारत की सबसे प्रमुख फसलों में गिनी जाती है। देश के खाद्य प्रबंधन में गेहूँ और गेहूँ के आटे की भूमिका लगातार बढ़ती जा रही है। इसका इस्तेमाल रोटी ही नहीं बल्कि बिस्कुट बनाने में भी होता है। पिछले कुछ वर्षों के दौरान गेहूँ की उपज में खासी बढ़ोतरी हुई है। यही वजह है कि गेहूँ उगाने के मामले में हमारा देश दूसरे नंबर पर है। इस साल की बात करें तो दो करोड़ सत्तानवे लाख चौवन हजार हेक्टेयर जमीन पर गेहूँ की फसल बोई गई है और कृषि मंत्रालय को उम्मीद है कि करीब 10 करोड़ टन गेहूँ की उपज हो जाएगी। अंतर्राष्ट्रीय कृषि व्यापार में गेहूँ का दबदबा है। 2017-18 में ही 6 अरब 24 करोड़ 37 लाख रुपए के गेहूँ का निर्यात किया गया। गेहूँ किसानों के आर्थिक समर्थन में सरकार भी पीछे नहीं है। मौजूदा सरकार लगातार गेहूँ का न्यूनतम समर्थन मूल्य बढ़ा रही है। 2014-15 में जहाँ गेहूँ की एमएसपी 1450 रुपए क्विंटल थी, वहीं अब ये बढ़कर 1735 रुपए हो गई है। जौ के न्यूनतम समर्थन मूल्य में भी पिछले कुछ साल के दौरान 240 रुपए की बढ़ोतरी की जा चुकी है।
तो इस रिपोर्ट के जरिए जाना आपने खासतौर से बाजार की अगर बात की जाए, अंतर्राष्ट्रीय बाजार को भी हम देखें, जो फ़ायदा है वो कैसे हमारे किसानों को मिल सकता है, कुछ ऐसी बातें जिनका ख्याल उनको यहाँ रखना होगा। लेकिन खासतौर से डॉक्टर शर्मा, जिस तरीके से आप हमें बता रहे थे, अगर प्रबंधन की हम बात करते हैं और इसमें जस्ता या लोहा तत्व की अगर कमी हो जाती है हमारी फसल में, क्या किसान इसकी पहचान कर सकते हैं कि उनकी फसल में इस तत्व की कमी है?
आ, मुकुल जी, जस्ता और लोहे की अगर कमी फसल में है, अगर तो लोहे की है तो सबसे ऊपर वाली पत्ती से ये शुरू होती है, वो पीली पड़ेगी पहले, फिर धीरे धीरे सूखनी शुरू होती है।
जी। हम्म।
जहाँ तक जस्ता है वो तीसरे से चौथी पत्ती पे जैसे जंग लगता है लोहे में, उस तरह के पहले छोटे छोटे दाग देखेंगे, फिर वो पत्ती धीरे धीरे सूखनी शुरू हो जाएगी।
जी। हम्म।
जस्ते की जहाँ तक बात है, ये एक आम रिकमेंडेशन है कि इसको गेहूँ और धान में 10-10 किलो या एक फसल में 25 किलो प्रति हेक्टेयर के हिसाब से या 10 किलो पर एकड़ प्रति एकड़ के हिसाब से डाला जाए।
जी।
अगर तो वो डाला है तब तो इसका जो है कमी आने की संभावना होती ही नहीं है। लेकिन हाँ, अगर कहीं नहीं डाला है और ये आता है तो स्प्रे किया जा सकता है। उसमें आता है जीरो पॉइंट पाँच प्रतिशत जिंक सल्फेट की स्प्रे की जाती है, जिसमें एक किलो के करीब जिंक लगता है।
जी।
200 से 250 लीटर पानी में घोल के किसान अगर छिड़काव कर देते हैं तो उसकी समस्या नहीं होती। इसी तरह अगर आयरन की कमी आती है तो उसमें भी पॉइंट पॉइंट पाँच प्रतिशत ही स्प्रे करना होता है
जी। हम्म।
उसका फेरस सल्फेट का। लेकिन दोनों में ही करीब आधा किलो जो है वो चूना मिला लें, ताकि उसमें, क्योंकि अदरवाइज़ जो है फसल के पत्तों पे जलने के कई बार निशान आ जाते हैं, तो ये एक ध्यान रखना चाहिए।
जी। बिल्कुल, ये पहचान यानी कर सकते हैं।
इसमें यूरिया भी आप मिला सकते हैं पाँच से छः किलो।
और इसमें चार से पाँच किलो यूरिया भी मिला सकते हैं दोनों के साथ ही, ताकि जो फसल को अच्छी एक वो मिल जाए, पोषक पोष पोषक प्रबंधन अच्छा अच्छी तरह से हो सके उसका, और इनकी अपटेक भी अच्छी हो जाती है पौधा।
हम्म। बिल्कुल। जी, साथ ही यहाँ डॉक्टर अनुज आपसे भी हम जानना चाहेंगे, क्योंकि तमाम प्रबंधन अगर आप अपनाते हैं, फसल हमारी अच्छी हो जाए, लेकिन उसके बाद भंडारण के दौरान भी कई तरह की समस्या आती हैं और इसलिए जो किसान हैं कई बार वो सोचते हैं कि अगर कहीं जो गेहूं है उनका वो ख़राब ना हो जाए, भंडारण अगर वो सही से नहीं कर पाते, कुछ जो कीट हैं उसकी भी वहाँ पर कभी-कभी संभावना बनी रहती है। लेकिन क्या शुरुआत से ही हम कह सकते हैं कि अगर किसान ध्यान रखें, कटाई के वक्त से ही अगर तमाम बातों का ख्याल रखा जाए, सावधानी बरती जाए, तो एक अच्छा भाव जो है ना सिर्फ वो उनको मिल सकता है, उसके लिए और किस तरह की सावधानी उनको रखनी चाहिए?
मुख्य बात जो मार्केटिंग की शुरू होती है वो कटाई के बाद शुरू होती है और सारी सावधानियाँ हमको पूरे फसल प्रबंधन में ध्यान रखना है, क्योंकि अगर आपका दाना बहुत अच्छा आता है, मोटा आता है, चमकीला है, क्योंकि क्वालिटी जो है एक आम उपभोक्ता इसी तरीके से समझता है कि दाना आपका साफ़ है और दाना चमकीला है और मोटा है, तो एक कंज्यूमर को लगता है कि ये गेहूँ बहुत अच्छे किस्म की है, उसका जो भी कीमत है वो देने के लिए तत्पर होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसमें अगर ध्यान देने वाली बात यही रहती है कि शुरू से ही अगर आपने पोषण प्रबंधन अच्छा किया है, सिंचाई का प्रबंधन अच्छा किया है, अच्छी किस्म का चुनाव किया है, तो निश्चित तौर पे आपको पैदावार भी अच्छी मिलेगी। और जब आप कटाई करते हैं तो जब उसकी गहाई या थ्रेसिंग कराते हैं तो उसमें आपको सावधानी रखनी है थ्रेसिंग में कि दाने ज़्यादा ना कटे फटें, क्योंकि जाना जितने ज़्यादा दाने टूटेंगे उतना ही उसका जो मार्केट वैल्यू है वो कम होता जाता है और भंडारण के दौरान उसमें कीट लगने की संभावना भी उतनी ही ज़्यादा बढ़ती जाती है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
तो इसका ध्यान रखना है। उसके बाद कटाई का एक निश्चित तौर पे जब हम कंबाइन से कटाई करते हैं तो 18 से 20 प्रतिशत जो मॉइस्चर का लेवल है वो होना चाहिए। हाथ किसे अगर कटाई कराना है तो करीब 15 से 16 परसेंट के आसपास होना चाहिए।
जी। हम्म।
लेकिन कटाई के बाद जब हम गहाई कर लेते हैं, अनाज हमारे पास आ जाता है, तो उसको सुखाइए अच्छे से, क्योंकि 12 परसेंट से नीचे ही चाहिए भंडारण के लिए।
हम्म।
अगर उससे कम का नमी नहीं होगा तो उसमें बहुत तरह के कीट उसमें लग जाते हैं, तो इसका ध्यान रखना है।
जी। यानी दाने में नमी की मात्रा हमें जांच करनी होगी।
जो है बारह परसेंट बारह प्रतिशत होनी चाहिए तब जा कर के, और वो बहुत आसानी से किसान भी दांत के नीचे दानों को दबा करके जब कट करके आवाज़ आती है तो समझना चाहिए कि ये बहुत अच्छा टाइम है इसको भंडारण करने का।
हम्म। जी।
उसमें अगर भूसा है या दूसरे कूड़ा करकट हैं, ये इसकी मात्रा अगर कम से कम होगी तो उतना ही कम मॉइस्चर को के सोखने की संभावना होती है और भंडारण के दौरान अनाज आपका सुरक्षित रहता है।
जी।
लेकिन जब मार्केट में जाते हैं तो मेरा ये मानना है कि दो तरह का मार्केटिंग है। एक तो जो सरकारी खरीद होती है हमारे मंडियों में, और एक दूसरा जो अनऑर्गेनाइज मार्केट है जहाँ पे प्राइवेट ट्रेडर्स हैं या आम कंज्यूमर जो है किसानों से खरीदता है।
बिल्कुल। हम्म।
तो जो आम कंज्यूमर खरीदता है वो दाना देखता है बहुत अच्छे से और उसके हिसाब से वो दाम लगाता है।
जी।
और बहुत सारे हमारे किसान साथी हैं जो खुद का पैकेजिंग भी करते हैं, खुद की मार्केटिंग भी करते हैं।
हम्म।
तो वहाँ ये बहुत अहमियत रखता है कि आपका दाना कितना साफ़ है, उसके हिसाब से उसको कीमत मिलती है और उसको जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है उससे काफ़ी अच्छा दाम भी मिल जाता है।
जी।
तो इसका आप ध्यान रखिए। आप अगर अपनी बैगिंग कर सकते हैं तो छोटे-छोटे बैग्स भी बना सकते हैं, अपने ब्रांड भी बना सकते हैं किसान भाई चाहें तो, और उस ब्रांड से भी आप अगर चाहें तो बेच सकते हैं लोकल कंज्यूमर फैमिलीज़ में।
हम्म।
और जो गांव में जो खरीद होती है या छोटे-छोटे शहरों में जो खरीद होती है, जो प्राइवेट ट्रेडर्स करते हैं, वो भी दाना देख के ही खरीद करते हैं।
जी।
तो निश्चित तौर पे दाना का जो मोटा होना एक बहुत आवश्यक है और उसका साफ होना, ये आपको अच्छा मूल्य दिलाएगा।
हम्म। चलिए बिल्कुल, देखिए सावधानी आपको रखनी है क्योंकि भंडारण अगर आप सही से करेंगे तो बाज़ार में अच्छा भाव आपको उसका मिल सकता है और इसलिए ज़रूरी यही कि तमाम बातों का आप ख्याल रखें। लेकिन इसके साथ साथ यहाँ डॉक्टर छोकर, जैसे आपने यहाँ पर समेकित प्रबंधन का जिक्र किया था, ना सिर्फ रोग कीट या खरपतवार की भी हम बात करते हैं, इसके नियंत्रण के लिए किसानों को लगता है जो उपाय हमारे वैज्ञानिक सुझाते हैं उससे लागत उनकी कहीं ना कहीं बढ़ने लगती है। एक किस तरीके से एक हम कह सकते हैं कि इस तरह का कोई उपाय रहे जिसके ज़रिए जो हमारे किसान हैं उन पर अतिरिक्त बोझ भी ना पड़े और एक कम लागत में एक सही प्रबंधन जो है वो हमारे किसान कर पाएँ।
मुकुल जी, जैसे अगर हम उत्तरी पश्चिम क्षेत्र में देखें, खासकर हरियाणा पंजाब में, अगर हम खरपतवार ही लें तो खरपतवार में जैसे कुछ खरपतवार में प्रतिरोधकता आ गई है, उनसे आने से क्या है कि किसान भाई सही से नियंत्रण नहीं कर पा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो हमें चाहिए कि एक तो जो खरपतवार नाशी है, दवाई है, उनका चयन हम खरपतवार के अनुरूप करें और उनको अदल बदल के प्रयोग करें।
जी।
जिनकी मात्रा सिफारिश की गई है उतनी प्रयोग लें। लेकिन जहाँ प्रतिरोधकता आ गया वहाँ किसान भाइयों ने क्या करना शुरू किया कि एक तो मात्रा बढ़ा दी है और दवाई को बार बार प्रयोग करें।
हम्म।
हमें समूह को बदलने की ज़रूरत है। और दूसरा किसान भाइयों को चाहिए अगर हम मंडुसी के लें, एक मंडुसी कण की गुल्ली नजर से हम कहते हैं, ये एक मुख्य समस्या है हरियाणा पंजाब में और इसमें एक बहु शाकनाशी प्रतिरोधकता आ गई है।
जी। जी। हम्म।
तो उसके लिए किसान भाइयों को चाहिए शुरू शुरुआत से ही या उसके नियंत्रण के लिए उन्होंने प्रयास करने होंगे। जैसे कि तप्पड़ में बिजाई करें, इससे उनकी एक तो जुताई की जैसे डॉक्टर शर्मा बता रहे थे लागत कम होगी।
हम्म।
दूसरा इसमें तप्पड़ में बीजने से उनकी एक तो जो मुंडुसी है इसकी भी जो संख्या है वो कम रहती है।
जी।
और तप्पड़ में बीजने के साथ साथ जैसे संरक्षण कृषि है जिसे हम कंजर्वेशन Agriculture है, इसको भी किसान भाइयों को अपनाना चाहिए।
हम्म।
तो उसमें ज़रूरी है अगर हम सिंचाई कर दें और खरपतवार आ जाएं तो उनको हम जो नॉन सेलेक्टिव हर्बिसाइड हैं जैसे शाकनाशी हैं जैसे राउंड अप ग्लाइफोसेट है या पैराक्वेट है, इनको हम जो दूसरी शाकनाशी है जैसे पेंडीमेथिलिन, इनको मिला कर प्रयोग कर लेंगे।
हम्म। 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 जी।
तो अगर जो सिंचाई करने के बाद जो खरपतवार आ गए हैं उनसे आपके जो नॉन सेलेक्टिव हर्बिसाइड हैं शाकनाशी है उनसे नियंत्रण हो जाएगा और जो पेंडीमेथिलिन है बाद में नहीं आने देंगे खरपतवार।
हम्म।
तो इसे जो बहुशाकनाशी जो प्रतिरोधकता आ गई है उसके नियंत्रण में काफ़ी प्रभावी रहेगा। और इसके बाद भी जो सिंचाई के बाद मान लो कुछ खरपतवार आते हैं तो उनको खरपतवारों के अनुसार दूसरी जो शाकनाशी है उनका चयन करें, तो सही मात्रा में डालें और सही समय पर सही तरीके से डालें।
जी। जी।
अगर किसान भाई इनको अपनाएंगे तो उनको जो लागत में है वो कमी कर सकते हैं।
लागत ज़ाहिर तौर पर कम होगी और गेहूं के साथ ही माना जाता है जौ की भी अगर हम यहाँ बात करें तो क्या उसके लिए भी समान बात हम मान सकते हैं खरपतवार नियंत्रण के लिए?
हाँ, जौ में भी है उसमें भी जो, लेकिन जो जौ के लिए शाकनाशी हैं वो अलग हैं।
हम्म।
मान लो जौ में अगर संकरी पत्ती की जो खरपतवार हैं, जैसे वैसे ज़्यादातर क्षेत्रों में जंगली जई की समस्या है, लेकिन कुछ क्षेत्रों में जहाँ माल्ट वाली जौ लगते हैं वहाँ जो कण की मुंडुसी भी आ जाती है। उसके नियंत्रण के लिए किसान भाई क्या कर सकते हैं कि जो पिनोक्साडाइन एक दवाई है, पाँच ई सी की है, तो जो उत्पाद मात्रा है उसकी आपकी साढ़े तीन सौ चार सौ एम एल प्रति एकड़ उसका प्रयोग करें।
जी।
अगर चौड़ी पत्ते की समस्या है तो उसमें किसान भाई मेटसल्फ्यूरन है, जो उत्पाद मात्रा है आठ ग्राम या टू फोर डी है, टू फोर डी का प्रयोग कर सकते हैं।
हम्म।
और इसके अलावा एक कार्फेंट्राजोन है तो बीस ग्राम प्रति एकड़ है, उसका प्रयोग कर सकते हैं चौड़ी पत्ती जो खरपतवारों के नियंत्रण के लिए।
जी बिल्कुल। देखिए
अच्छा मुकुल जी, इसमें एक चीज़ जो है इन्होंने जो बताया छोकर साहब ने कि ग्लाइफोसेट जो डालना है ये बिजाई से पहले डालना है,
हम्म। जी।
बिल्कुल।
एक या दो दिन पहले अगर खरपतवार खेत में हैं तो इसको पहले डालें।
हम्म।
एक बार बिजाई हो जाए उसके बाद उगने के बाद इसको नहीं डाल सकते।
बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल।
लेकिन डॉक्टर शर्मा अभी का जैसे क्योंकि हम बात कर रहे हैं अभी की जो स्थिति है उसको अगर हम देखें तो और कैसे जो उत्पादन है, अगर हमारे किसान को लगता है कि जो उत्पादन है शायद उम्मीद के मुताबिक नहीं हो पा रहा है, चाहे बढ़वार की हम बात करें या दाना बनने की हम बात करें, अभी की स्थिति में उनके पास किस तरह के उपाय हैं?
आ, अभी तो फसल की जो स्थिति है उसमें बहुत ज़्यादा हम नहीं कुछ भी कर सकते।
हम्म।
अगर थोड़ी सी हल्की पीली आपको दिख रही है तो थोड़ा बहुत यूरिया का स्प्रे कर सकते हैं या थोड़ा यूरिया डाल सकते हैं।
जी।
बाकी खासकर ध्यान रखना है कि समय से मौसम को देखते हुए हल्की सिंचाई की जाए।
जी बिल्कुल, देखिए प्रमुख यही जो सिंचाई है काफ़ी अहम हो जाती है गेहूं की फसल की भी अगर बात की जाए। लेकिन इसके साथ साथ डॉक्टर अनुज, अगर हम यहाँ बात करें एफ पी ओज़ की, किसान उत्पादक संगठन को अगर हम देखते हैं तो इसके ज़रिए भी आजकल जो किसान हैं उन्हें अच्छे भाव मिल पा रहे हैं। लेकिन कुछ किसान ऐसे हैं जिनको लगता है कि शायद अगर वो समूह में अगर जाते हैं या किसान उत्पादक संगठन से जुड़ते हैं तो शायद कुछ उन्हें नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। जो खासतौर से गेहूँ के किसान हैं उनके लिए आप उनको क्या बताना चाहेंगे इस बारे में?
भारत सरकार की बहुत अच्छी शुरुआत हुई है, जो कृषि उत्पादक समूह है, किसानों का जो समूह है, कृषक एफ पी ओ जो बनाए गए हैं, ये बहुत बड़ी तादाद में बनाए गए हैं, नाबार्ड के माध्यम से बनाए जा रहे हैं।
हम्म। जी।
और हमने भी बहुत इस तरह के उत्पादक समूह के साथ काम भी किया है, जुड़े भी हुए हैं।
हम्म।
देश में हर चीज़ की पैदावार में काफ़ी हमने प्रगति की है, उत्पादन बहुत बढ़ा है।
हम्म।
अन्नम बहु कुर्वित तत्व्रतम, जो हम एक श्लोक सुनाते रहते हैं कि अन्न को बहुत बढ़ाइए, ऐसा व्रत हमें करना चाहिए।
जी।
हमने पैदावार बहुत बढ़ा दी है, हमारे सारे भंडार भी भरे हुए हैं।
हम्म।
लेकिन पैदावार के बाद क्या करना है इसके बारे में किसानों की अनभिज्ञता अभी भी है कि इसको कैसे, इसकी ग्रेडिंग कैसे होगी, इसकी ट्रेडिंग कैसे होगी, इसका मार्केटिंग कैसे होगा, ये किसानों को बहुत नहीं पता है। और इसी को ध्यान में रख करके एफ पी ओज़ का सृजन हुआ है कि किसान अपने सामान को कैसे बेच सकता है।
जी। हम्म।
क्योंकि आज समय ऐसा है कि बहुत बड़े-बड़े प्लेटफॉर्म आ गए हैं जिनके पास अपनी दुकानें नहीं हैं, लेकिन मल्टी मिलियन डॉलर कमा रहे हैं और किसान पैदा करके भी बेच नहीं पा रहा है।
जी।
तो निश्चित तौर पे इस तरह की शुरुआत बहुत अच्छी हुई है और बिल्कुल है, बिल्कुल है।
हम्म। यानी विकल्प किसान के पास है।
और मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा जो आ, काम करने की आवश्यकता है वो इसी सेक्टर में अभी है कि कैसे मार्केटिंग से किसान को जोड़ा जाए।
हम्म।
अभी हमने देखा कि एफ पी ओज़ ने दोनों तरह की चीज़ों की शुरुआत की। किसान आ, अपना आ, जो भी गेहूं है उसको छोटे-छोटे पैकेट्स बना करके एफ पी ओ के नाम से पैकेट्स भी बेच रहे हैं।
जी।
और हमारे जैसे जो शहर में रहते हैं, अगर उनको साफ़ सुथरा गेहूं मिलता है तो घर में ला करके चक्की में पिसवा के उसका इस्तेमाल करते हैं।
हम्म।
यानी तो बना बनाया जो आटा आता है, मल्टीनेशनल बहुत सारी कंपनी बना रही है, उसका भी आता है।
जी बिल्कुल।
लेकिन जो एफ पी ओज़ हैं वो सीधा गेहूं का भी ट्रेड कर सकते हैं, छोटे-छोटे पैकेट्स 10 किलो 20 किलो के, जिसकी जैसी आवश्यकता होगी वैसा वो ले लेगा।
हम्म। हम्म।
क्योंकि ताज़ा आटा खाने का ट्रेंड है और ऐसा माना भी जाता है कि जैसे जैसे हम आटा को पीसने के बाद स्टोर करते हैं, हर 10-15 दिन के बाद उसमें क्वालिटी पैरामीटर्स में कुछ ना कुछ बदलाव आता है, कुछ ना कुछ ह्रास होता है।
हम्म। जी। हम्म।
तो जो एफ पी ओज़ ने अभी बहुत सारी मार्केटिंग शुरू की है, उन्होंने होल ग्रेन भी बेचना शुरू किया है और बहुत सारे लोगों ने आटा भी बेचना शुरू किया है।
जी।
Wheat की अगर बात करें तो ऐसे ही बार्ले का भी किया है, बहुत सारे लोग सत्तू भी बेच रहे हैं।
हम्म। जी, जौ में भी। हम्म।
तो निश्चित तौर पे अगर प्रोडक्ट हमें पता होना चाहिए कि कैसे हम इसको प्रोसेस कर सकते हैं, इसकी कैसे पैकेजिंग हो सकती है, तो निश्चित तौर पे जो चीज़ बोरी में बिकता है और जो चीज़ पैकेट में बिकता है, ये बहुत अंतर लाता है दामों में।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, यानी भले ही बहुत छोटा आपको लगता हो, अगर पैकेट में आप देखते होंगे गेहूं को या जो उससे बनने वाला आटा या दूसरे उत्पाद हैं, लेकिन यहाँ पर जो मुनाफा है वो काफ़ी प्रतिशत तक आपका बढ़ जाता है। तो ना सिर्फ प्रमुख फसल बल्कि अगर आप जो हमारे किसान उत्पादक संगठन हैं उनसे जुड़ते हैं तो इसके ज़रिए प्रसंस्करण का जो क्षेत्र है वहाँ पर भी अपार संभावनाएं आपके लिए हैं, इस क्षेत्र में भी आप आगे बढ़ सकते हैं। यहाँ डॉक्टर शर्मा आपसे भी हम जानना चाहेंगे, जैसे कि पहले आपने जिक्र किया था जस्ता या आयरन की हम बात करते हैं, लौह तत्व की हम बात करते हैं, अगर उनकी कमी के बारे में तो आपने बताया, लेकिन क्या इस वक्त कुछ और भी ऐसे पोषक तत्व हैं जिनकी आवश्यकता फिलहाल अगर किसानों को लगती है या उन्हें लगता है शायद जैसा आप कह रहे थे कि फिलहाल यूरिया का छिड़काव ही सही है, लेकिन अभी की जो स्थिति है, जो एक अवस्था है, उसमें किसी तरह की कमी अगर आती है तो उसके लिए कुछ कर सकते हैं किसान?
इसमें मुकुल जी पोषक तत्व तो डालने का समय करीब करीब निकल चुका है।
हम्म।
अगर जैसे हमने पहले बात की थी जस्ता की और लौह की, उनकी कमी है तो हम छिड़काव कर सकते हैं।
जी। हम्म।
वो एक किलो जो है जिंक सल्फेट, आयरन सल्फेट और उसके साथ तीन से चार किलो यूरिया।
हम्म। जी।
मैं पहले जो अनुज जी से बात हो रही थी उसके बारे में कहना चाहूँगा।
हम्म।
मार्केट में जो भी चीज़ होती है उस पर पैकेट के दाम लिखा होता है।
बिल्कुल।
वो जो प्रोड्यूस करता है वो डिसाइड करता है कि कितने का बेचना है।
हम्म।
जब तक हमारे किसान भाई गांव स्तर पर इकट्ठे नहीं होंगे और वो डिसाइड नहीं करेंगे कि हमने अपना गेहूं या कृषि का कोई भी उत्पादन कितने दाम पे बेचना है, तब तक जो है प्रधानमंत्री जी की जो योजना है, मतलब जो है उनका कहना है कि डबलिंग Farmer इनकम, वो होना पॉसिबल नहीं है।
हम्म। हम्म। जी।
तो उत्पादक जो है जब वो उसके बारे में किसानों को जागरूक होना पड़ेगा और उनको संगठित होना पड़ेगा ताकि उनके जो है जो पैदावार ले रहे वो कर रहे हैं, पैदा कर रहे हैं अन्न और दूसरी फसलें जो हैं, तो उसका रेट उन्हीं को डिसाइड करना पड़ेगा।
यानी और जागरूक हमें होना होगा। हम्म। हम्म। जी बिल्कुल। और जैसे कि यहाँ डॉक्टर शर्मा आपने हमें बताया कि जो जागरूकता है वो बेहद ज़रूरी। यहाँ डॉक्टर सुधीर आपके पास भी हम आना चाहेंगे, क्योंकि अगर किसान जागरूक हैं तो वो शायद और बेहतर ढंग से समझ सकते हैं जो लागत है वो कैसे उन्हें कम करनी है। कीटों की हम बात कर, हमने यहाँ बात की, बीमारियों को लेकर हमने बात की, लेकिन इस दौरान अगर हम एक लागत की अगर हम बात करते हैं, आपको कितना प्रतिशत लगता है कि जो किसानों की लागत है उसका कुछ हिस्सा कीट नियंत्रण पे या जो बीमारी है उनकी रोकथाम पर चला जाता है, अगर वो हिस्सा हम बचा सकें तो जाहिर तौर पर उनके मुनाफे में इजाफा कर सकते हैं।
देखिए, जितने भी बीमारी और कीट हैं उनका एक अगर आप समेकित तरीके से प्रबंध करें शुरू से ही, जब से आप सोचते हैं कि गेहूं बोना शुरू किया वहीं से शुरू किया, तो सबसे पहले आपको उससे बचा सकते हैं, क्योंकि जब आप बाद में शुरू करते हैं तो आपके पास सिर्फ एक विकल्प रह जाता है, स्प्रे करना, दवाई का स्प्रे।
हम्म। हम्म। जी।
इसमें आजकल दवाइयाँ भी काफ़ी कीमती हो गई हैं, काफ़ी कीमत, उसके साथ उसमें लागत लगती है, उसको स्प्रे करने का लगता है।
हम्म। हम्म।
तो उससे बचाव के लिए सबसे पहले हमें ये देखना चाहिए कि हमें जिस एरिया के लिए आप बुआई कर रहे हैं उसके लिए सबसे पहले किस्म का चुनाव सही करें, क्योंकि जितनी भी हमारी नई किस्में उसको हम टेस्ट करते हैं कि जो बीमारी प्रतिरोधक किस्में ही रिलीज़ हो पाती हैं, तो उसके लिए नई किस्मों का और जिस क्षेत्र में आप बुआई करें उसका चयन करें और वहीं उसको बुआई करें, समय से बुआई करें।
हम्म। जी। हम्म। बिल्कुल।
दूसरी बात, उसमें कुछ बीमारियां जैसे फ्लैग स्मट है, लूज स्मट है, इसमें एक ही उपचार रहता है, बीज उपचार, जो कि लगभग आपको शत प्रतिशत उससे निदान दिलाता है।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए जो भी उपयुक्त दवाई है, जैसे कि कार्बनडेजिम है, जैसे टेबुकोनाजोल है, इसकी एक से दो ग्राम प्रति किलो के हिसाब से उसका बीज उपचार ज़रूर करें।
जी। हम्म।
बीज उपचार से ये बीमारियों को आपके खेत में नहीं आएंगी।
जी बिल्कुल, यानी देखिए अगर आप मुनाफे की उम्मीद कर रहे हैं तो शुरुआत से ही इस बात का आपको ख्याल रखना होगा कि जो लागत है वो हर एक स्तर पर आपकी कम रहनी चाहिए, क्योंकि हर एक स्तर पर अगर लागत बढ़ेगी, जैसा कि डॉक्टर सुधीर हमें बता रहे थे कि एक समेकित प्रबंधन जो अपनाना बेहद ज़रूरी हो जाता है।
हाँ।
बीज उपचार की अगर बात की जाए तो शुरुआत की जो अवस्था है वहीं से ही आपको इस बात का ख्याल रखना होगा। और ख़ासतौर से क्षेत्र विशेष की भी हम बात अगर यहाँ करें, डॉक्टर अनुज, राजस्थान की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर जौ की खेती जो है वो अच्छा मुनाफा हमारे किसानों को देती नजर आती है। जो दूसरे राज्य के किसान हैं क्या उनके लिए भी ये संभव है? उनके लिए कुछ सलाह देना चाहेंगे आप?
और जलवायु परिस्थितियों के हिसाब से अगर हम देखें तो राजस्थान में जौ की खेती बहुत अच्छी होती है।
हम्म। हम्म।
एक तो उसका मुख्य कारण है कि जौ एक ऐसी फसल है जो स्ट्रेस कंडीशन में जहाँ पे पानी की कमी है वहाँ भी वो बहुत अच्छे से ग्रो हो जाती है, और राजस्थान में अमूमन पानी की कमी है, तो इस वजह से अगर किसान मुश्किल से एक दो पानी है तो गेहूं की जगह वो जौ को लगाता है।
जी। हम्म। जी।
पहली बात तो ये है। दूसरी बात यह है कि जौ के अनुसंधान में बहुत सारे ऐसे अनूठे प्रयोग हुए और जिसमें बहुत अच्छी अच्छी किस्में किस्में आई हैं जो गेहूं के बराबर पैदावार दे रही।
हम्म। जी।
तीसरी बात इसमें सबसे अच्छी उभर कर आई है कि जो किस्में नई रिलीज हुई हैं माल्ट जौ के लिए, जिससे माल्ट बनता है और जो बहुत सारे इंडस्ट्री के लिए रॉ मटेरियल है, जिससे चॉकलेट्स भी बनते हैं, जिससे बेबी फूड्स भी बनते हैं, जिससे कैंडीज़ भी बनती है, डायूरेटिक सिरप भी बनते हैं और जिससे माल्ट बना करके बियर भी बनता है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। जी। हम्म।
तो ये इंडस्ट्रियल क्रॉप हो गई। तो निश्चित तौर पे जितनी ब्रूइंग इंडस्ट्री है ये टारगेट कर रही है राजस्थान को, वेस्टर्न यूपी को, पंजाब को और हरियाणा को, जहाँ पे उनको क्वालिटी मॉल्ट की वेराइटीज़ ग्रो हो रही हैं।
जी। हम्म।
तो ये कॉन्ट्रैक्ट Farming कर रहे हैं राजस्थान में बहुत सारे किसानों से, और वहाँ से बाईबैक सिस्टम में Wheat के एट पार प्राइसेस दे रहे हैं।
जी। हम्म।
जितना Wheat का सब एमएसपी है उतना बारले का दे रहे हैं, या अगर मार्केट में उससे ज़्यादा प्राइस मिल रहा है तो वो भी प्राइस उनको ऑफर हो रहा है।
जी। बिल्कुल अनुज जी, लेकिन ये जो तमाम उत्पाद हैं, क्या एक किसान जो खुद गेहूं या जौ की खेती कर रहा है, खुद से भी वो क्या इन उत्पादों को हम कह सकते हैं कि एक छोटे उद्यम के रूप में उसकी शुरुआत कर सकता है?
अब जो ट्रेडिशनल प्रोडक्ट हैं खास करके, जिसमें आटा है जौ का या सत्तू है, ये सब तो किसान के लेवल पे हो सकता है, लेकिन मॉल्टिंग एक प्रोसेस है जिसमें इंडस्ट्रियल इन्वेस्टमेंट चाहिए होता है, क्योंकि वो एक प्रोसेस है और उसके लिए बड़ा सेटअप चाहिए होता है।
हम्म। जी।
और जब माल्ट एक्सट्रैक्ट बनता है वो पूरा इस प्रोसेस से बनता है, जो उसमें हम उसका जर्मिनेशन बहत्तर घंटे तक करते हैं, फिर उसकी ड्राइंग होती है, फिर ग्राइंडिंग होती है, फिर मॉल्ट का एक्सट्रैक्शन होता है।
हम्म। जी।
तो ये पूरा प्रोसेस के लिए एक इंडस्ट्रियल सेटअप चाहिए। तो ये किसान तो डायरेक्टली नहीं कर सकता है, लेकिन जो ट्रेडिशनल प्रोडक्ट हैं वो बना सकता है।
हम्म।
मल्टीग्रेन आटा में गेहूं के साथ जौ को डाल करके साथ में चना मिला करके एक ब्लेंड करके हम मल्टीग्रेन आटा बना सकता है किसान, और वो एफ पी ओज़ में प्रमोट कर सकता है।
जी।
इसमें कोई बहुत बड़े स्किल की आवश्यकता नहीं है।
हम्म। तो अगर किसान देखिए खुद से चाहें तो इसकी भी शुरुआत कर सकते हैं। इसके ज़रिए भी एक शुद्ध मुनाफा जो है वो आपको मिल सकता है और इसके लिए अलग-अलग योजनाएं जो हैं सरकार की वो भी संचालित की जा रही हैं। साथ ही साथ अलग-अलग राज्यों की अगर बात की जाए तो वहाँ भी कई ऐसी योजनाएं हैं जिनके ज़रिए इनसे बने जो उत्पाद हैं अगर आप चाहें तो वो उनकी शुरुआत कर सकते हैं और छोटा एक उद्यम जो है उसको स्थापित भी कर सकते हैं। साथ ही यहाँ डॉक्टर छोकर आपसे भी हम जानना चाहेंगे, कभी-कभी जो किसान हैं जो गेहूँ जौ की खेती करते हैं उनका कहना होता है कि पिछली बार जो खरपतवार है ये समस्या रही थी तो अगली बार भी कहीं ना कहीं उसकी संभावनाएं बढ़ जाती हैं। क्या इसके लिए किसी तरह का कोई विशेष प्रबंधन जो है वो किसान कर सकते हैं?
देखो मुकुल जी, ऐसा है कि अगर आ, इस बार खेत में अगर सही से नियंत्रण नहीं हुआ तो खरपतवारों के बीज बनेंगे।
हम्म।
तो किसानों को चाहिए कि बीज जब फसल की जब कटाई करते हैं तो उनके जो बीज हैं फसलों के साथ जो बीज के साथ अगर मिक्स हो जाते हैं तो अगले साल जब बिजाई करते हैं तो खर खरपतवारों के बीज रहित जो बी फसल के बीज हैं उनकी बिजाई करें तो इससे कि जो समस्या है कम हो जाएगी।
हम्म। जी।
दूसरा कई बार देखा गया है जो और जो गोबर की खाद है वो भी अगर अच्छी तरह गली सड़ी नहीं है तो उसमें भी खरपतवार के बीज रहते हैं तो आगे उनका आगे के फर्दर जो है खरपतवारों को बढ़ाने में वो सहायता करते हैं।
हम्म। जी। जी।
तो एक समेकित जो खरपतवार प्रबंधन है वो किसान भाइयों को अपनाना होगा।
एक चीज़ देखने में इसमें मिला है, हम लोगों ने देखा है, जैसे किसान बीज बोता है तो उसको अगर ये बिजाई के पहले अगर झरना लगा देगा तो जो खरपतवार के बीज हैं वो बहुत बारीक होते हैं, तो वो छन के आ जाते हैं बाहर और उसका बीज प्योर हो जाता है।
जी बिल्कुल। हम्म। हम्म। जी।
दूसरा है कि हम हमेशा सोचते हैं कोई भी चीज़ कि जब वो समस्या आएगी तब उसका हमको इलाज करना है,
ईंधन।
जी, यानी पहले से सतर्क रहना होगा।
लेकिन सतर्क रहना है। बिजाई के पहले से ही आप खरपतवार नियंत्रण की अगर प्लानिंग कर लेते हैं तो आपका बहुत सारा समस्या का समाधान हो जाता है।
हम्म। जी।
क्योंकि कुछ खरपतवार नाशी जो डॉक्टर शर्मा ने या डॉक्टर छोकर ने बताया कि बिजाई के पहले ही डालना है।
हम्म।
अब किसान जो हमको फ़ोन करना शुरू करते हैं वो 30-35 दिन 40 दिन के बाद करना शुरू करते हैं, तो उसकी तैयारी शुरू अगर कर देंगे तो एक समेकित खरपतवार नियंत्रण होगा और उसका फसल एकदम शुद्ध आएगा, उसमें कोई भी मिक्सर मिक्सचर नहीं होगा।
जी। यानी हम कह सकते हैं देखिए बेहतर परिणाम तो तभी आएंगे जब आप शुरुआत से इन तमाम बातों का ख्याल रखेंगे, लेकिन कटाई के बाद भी अगर आप चाहें गहाई थ्रेशिंग के दौरान आपको इन बातों का ख्याल रखना होगा। जो आपने बीज के लिए फसल ली है उसमें खरपतवार के जो बीज हैं वो ना जाएं, इसके लिए भी आप चाहें तो उनकी रोकथाम वहीं कर सकते हैं और अगली बार जो आपकी फसल आएगी उसमें उतनी खरपतवार की समस्या नहीं रहेगी। फिलहाल विचार विमर्श में वक्त हो चला एक और छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी जारी रहेगा गेहूं की देखभाल को लेकर हमारा कार्यक्रम। आप देखते रहिए Doordarshan Kisan. जहां दिग्गज दौड़ाते हैं अपना दिमाग, ढूंढते हैं सामयिक सवालों के जवाब, खेती किसानी के मुद्दों पर मंथन का मंच,
देखिए वाद संवाद हर शनिवार सुबह 11 बजे।
तो ब्रेक के बाद आप सभी का एक बार फिर स्वागत विचार विमर्श में। आपने देखा किस तरीके से ब्रेक पे जाने से पहले हमने यहाँ चर्चा की गेहूं या उसके साथ साथ जौ की भी अगर बात की जाए, काफ़ी समानता दोनों फसलों में यहाँ नज़र आती है। वहाँ पर किस तरह का प्रबंधन आप अपनाकर ना सिर्फ उत्पादन को बढ़ा सकते हैं बल्कि खासतौर से जो लागत है उसको आप कम करके अपने मुनाफे को भी बढ़ा सकते हैं। यहाँ डॉक्टर शर्मा अगर बात की जाए, क्योंकि जो हमारी गेहूँ की फसल है जब लगभग वो तैयार हो जाती है, क्या उस समय जो किसान हैं उन्हें कई ऐसी बातें जिनका ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि ना सिर्फ बारिश की बात हमने यहाँ की, तेज़ हवाओं की बात हमने की, लेकिन अच्छा उत्पादन उन्हें जो मिले और जब आखिरी फसल जब हमारी पककर तैयार होती है तो एक हम कह सकते हैं जो किसान है काफ़ी उम्मीदें उसको उस फसल से नज़र आती हैं जब हमारी फसल पूरी तरीके से तैयार होती है, और उस दौरान किन बातों का जो किसान है उनको ख्याल रखना चाहिए?
फसल जब पकने के का, कागार पे है तब तो हमें सिर्फ एक ये ध्यान रखना है कि या तो बहुत गीली भी ना काटें और बहुत ज़्यादा सूखने भी ना दें, क्योंकि ज़्यादा अगर पौधा सूख जाता है तो कई बार झड़ने का भी झड़ने शुरू हो जाते हैं दाने जो है।
हम्म। जी।
तो एक जैसे अनुज जी ने पहले बताया था कि 15 से 18 प्रतिशत जब दाने में मॉइस्चर होता है उस टाइम पे वो काटना चाहिए और उसको अच्छी तरह से साफ़ सुथरा करके सुखा के ही हमें भंडारण करना चाहिए और साफ़ सुथरा करके ही अगर हम मार्केट में लेके जाएंगे तभी दाम अच्छे मिलेंगे।
हम्म। जी बिल्कुल। देखिए अगर आपको अच्छा भाव चाहिए तो पहले साफ़ सफाई भी आपको रखनी होगी, नमी की जो मात्रा है उसका भी ख्याल रखना होगा, दाने में जो नमी है वो कितनी है, उसके बाद ही कटाई जो है वो आप सही से करें, उसके लिए भी वैज्ञानिक विधि है। साथ ही साथ जो मशीनों का प्रयोग किया जाता है वहाँ भी कई ऐसी बातें जिनका ख्याल हमारे किसानों को रखना चाहिए। यहाँ साथ ही डॉक्टर छोकर आप भी इस बारे में कुछ बताना चाहेंगे, ना सिर्फ जो फसल है वो खरपतवार रहित हो बल्कि और भी जो मुनाफा है हमारे किसानों का वो बढ़ सके इन दोनों फसलों से।
जैसा कि डॉक्टर शर्मा बता रहे थे कि समय से आप कटाई करें और दूसरा है कि खरपतवारों के अगर बीज वगैरह नहीं रहेंगे तो उसमें जो है आपका जो प्रोड्यूस होगा अच्छा होगा और अच्छे दाम मिलेंगे उसमें।
हम्म। हम्म। जी बिल्कुल।
इसमें मैं जोड़ना चाहूँगा कि हमारी प्लानिंग हर स्टेज पे होनी चाहिए। जैसे कटाई का समय है तो उसमें हमें ध्यान देना है कि उस समय भी हमको मौसम का एक ध्यान रखना है कि अगर बारिश की संभावना है तो कटाई ना करें, पहली चीज़ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरी चीज़ है, अगर हमने देख लिया कि मौसम बिगड़ रहे हैं और हमारे पास समय कम है तो निश्चित तौर पे कंबाइन का प्रयोग करना ज़्यादा लाजमी है, क्योंकि वो बहुत जल्दी कटाई कर देता है।
हम्म।
और जिन क्षेत्रों में हाथ से कटाई होती है उन क्षेत्रों में ये भी ध्यान रखना है कि मौसम किसी भी तरीके से अगर ख़राब हो रहा है तो कटाई ना करें। खड़ी फसल में नुकसान होने की संभावना कम है, लेकिन अगर फसल कटाई कर दी गई, अगर हमने उसको खेत में रखा है सूखने के लिए और तब बारिश होती है, तब उसमें दानों के काले होने की भी संभावना है और बहुत नुकसान हो सकता है।
हम्म। हम्म। जी बिल्कुल। और जिस नुकसान का आपने यहाँ जिक्र किया, क्योंकि कटाई के बाद हम देखते हैं बारिश अगर हो जाती है तो फसल को जो नुकसान होता है और जो हमारा गेहूं है वो लगभग काले रंग का उसमें नज़र आने लगता है। क्या इसके लिए भी ब- किस तरह का कोई और रोकथाम डॉक्टर सुधीर आप हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे, या क्योंकि जब स्थिति ऐसी हो जाती है, एक हम कह सकते हैं प्राकृतिक स्थिति हमारे सामने आती है, इसकी क्योंकि ये स्थिति से निपटना काफ़ी मुश्किल, लेकिन काफ़ी हद तक अगर किसान चाहें तो क्या बचा सकते हैं अपनी फसल को अगर समय से वो कटाई कर लें?
जैसा कि डॉक्टर अनुज ने बताया कि इसके लिए सबसे पहले तो आप मौसम का पर वो ध्यान दें, जो पूर्वानुमान है उसके हिसाब से आपको उसमें निर्णय लेने के, अगर आपका निर्णय सही है तभी आप उस नुकसान से बच सकते हैं।
हम्म। जी।
तो उसमें यह है कि अगर बारिश की संभावना है तो आप कटाई ना करें, या अगर आपकी फसल पक चुकी है तो आप कंबाइन का इस्तेमाल करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा क्षेत्रों को आप पूरा करके और उसको कहीं भी तुरंत स्टोर कर लें जहाँ कि आप सूखे में उसमें स्टोर कर लें।
हम्म। जी।
अगर हाथ से काटने का जहाँ तक सवाल, तो उसमें तो आप जितना है कि ना ही कटाई करें तब ठीक है, लेकिन फिर भी अगर आपकी फसल आप काट चुके हैं और उसके बाद बारिश होता है होती है तो आप उसको फसल को एक जगह इकट्ठा करके कहीं ऐसी जगह स्टोर करें जिसमें से उसमें पानी निकल सके, पानी खड़े पानी में फसल ना पड़ी रहे आपकी, वहाँ नहीं रहे, तो उससे नुकसान बचा जा सकता है।
हम्म। हम्म। जी।
काले कम होंगे दाने और उसको जल्दी थ्रेसिंग कर लें आप, उसको उसी स्थिति में ना छोड़ें।
हम्म। जी।
अच्छा मुकुल जी, उसमें जैसे सुधीर जी ने कहा उसको इकट्ठा कर लें, इकट्ठा नहीं करना है।
हम्म।
अगर बारिश हो जाती है, फसल गीली हो जाती है, तो उसमें ऐसे करें कि बालियां मेंढ के ऊपर रख दें ताकि वो जल्दी सूख जाएं और जैसे वो सूखें तभी उनको जो है उनकी गाही कर ली जाए, दाने निकाल लिए जाएं।
जी। हम्म। जी, यानी ये बेहद ज़रूरी है।
अगर वो गीले रहेंगे, ज़्यादा देर तक गीले रहेंगे तो काला पड़ने काले पड़ने की संभावना होती है।
हम्म।
तो जहाँ ऊंचे तरफ जब मेंढ के ऊपर वो रखते हैं, चाहे नीचे से फसल थोड़ी गीली भी रहे तो उसमें फ़र्क नहीं पड़ता, दाना आपका ठीक रहेगा।
जी, यानी हम्म। बिल्कुल, दाना देखिए सही रहेगा, लेकिन पहले उसको आप ज़रूर सुखा लें। और जैसे कि मौसम की बात की जो हमारे विशेषज्ञ हैं उन्होंने, आप अच्छे से पहले मौसम का वो देखें, उसके बाद ही जो कटाई करें, क्योंकि जो हमारे वैज्ञानिक हैं, विशेषज्ञ हैं, वो आपको यही सलाह देते हैं कि पहले जो मौसम की स्थिति है उन पर भी आप नज़र बनाए रखें। ऐसा ना हो कि बारिश का मौसम हो, अगर आप उससे पहले ही कटाई कर लें, जो गेहूँ है वो खेत में पड़ा है और ऐसे में जो फसल है वो आपकी हम कह सकते हैं उसमें नुकसान पहुँचता है। लेकिन उसके लिए भी अब हमारे पास प्रधानमंत्री फसल बीमा जैसी योजना है जिसके ज़रिए नुकसान की हम कहते हैं क्षतिपूर्ति हो सकती है। लेकिन अगर किसान खुद से तमाम बातों का ख्याल रखेंगे तो और ज़्यादा मुनाफा उनको मिल सकता है। यहाँ आखिर में डॉक्टर अनुज आपसे भी हम जानना चाहेंगे, एक लक्ष्य जो हमारे सामने है, ना सिर्फ उत्पादन को लेकर बल्कि जो किसान हैं उनकी आमदनी को दुगना करने के लिए, इस दिशा में अगर हम देखें उत्पादन ज़्यादा होगा, जाहिर तौर पर हम मान सकते हैं मुनाफा किसानों को ज़्यादा होना चाहिए, लेकिन अभी की जो स्थिति है किसान का मानना ये है कि लागत ज़्यादा होती है, जो मुनाफा है वो उतना नहीं हो पाता। ये जो अंतर है इसको कैसे हम बदल पाएंगे?
अगर सिर्फ गेहूं और जौ की बात करें तो तीन चार पहलू हैं।
हम्म।
अगर हमको आमदनी बढ़ानी है तो पहले लागत कम करनी है, ये तो तय है।
जी।
एक बीज है जिसका चयन करना है जो उत्पादन का करीब करीब 35 से 40 प्रतिशत निर्धारित करता है कि कितनी पैदावार आएगी एक अच्छी किस्म का। तो निश्चित तौर पे किस्म का चुनाव एक पहला मुद्दा है जो आमदनी बढ़ाने में एक बहुत बड़ा मुद्दा हो सकता है।
हम्म। जी।
दूसरा हमारे सारे प्रबंधन है, वो कितना करना है, कितना खाद डालना है, इसकी जो संशोधित मात्रा है उतना ही डालना है।
हम्म।
अगर हम ज़्यादा डालते हैं तो निश्चित तौर पे कीट और बीमारियों को अभी प्रकोप बढ़ता है और हमारा खर्चा भी बढ़ता है, तो दोनों तरफ से उसको भी बचा सकते हैं।
जी। हम्म।
तीसरी चीज़ है जो डॉक्टर शर्मा या डॉक्टर छोकर भी बार बार कह रहे हैं कि जो संरक्षण कृषि है, जीरो टीलेज है या टर्बो हैप्पी सीडर से बिजाई करना है, रोटरी डिस्क ड्रिल से बिजाई करना है, इन सब में हमने देख लिया है बार बार प्रयोग करके कि एक किसान अगर इस विधि से करता है तो कम से कम हेक्टेयर में पाँच सात हज़ार की बचत कर सकता है लागत में, और उसकी पैदावार भी हैप्पी सीडर में अब हम देख रहे हैं कि करीब करीब एक क्विंटल तक का यील्ड बढ़ जाता है एकड़ में, तो आपको पैदावार भी बढ़ रही है और आपका लागत भी कम हो रहा है।
जी। हम्म। जी। हम्म। जी।
दूसरी चीज़ उन्होंने ये बताई कि अगर आप सिंचाई के पहले यूरिया डालते हैं तो पाँच परसेंट आपका पैदावार बढ़ जाता है। तो अगर छोटे-छोटे ऐसे ऐसे टिप्स हम अगर पकड़ते जाते हैं और फिर आईपीएम का प्रयोग करते हैं, समेकित पोषण प्रबंधन हो जाता है, समेकित खरपतवार प्रबंधन हो जाता है, तो सबका जो कंट्रीब्यूटरी इफेक्ट आएगा वो निश्चित तौर पे आपके आमदनी को कहीं ना कहीं बढ़ाता हुआ चला जाएगा।
हम्म। जी। जी।
तो ये आपको करने की आवश्यकता है।
हम्म।
और उसके बाद जो आखिर में आता है, जब उसके मार्केटिंग की बात आती है, भंडारण की बात आती है, तो उसमें काम करने की आवश्यकता है। जैसा कि हमने कहा कि जो एफ पी ओज़ हमारे बन रहे हैं, अगर किसान अपने उत्पाद बेचने लगेंगे तो निश्चित तौर पे मिनिमम सपोर्ट प्राइस से अधिक कीमत उसको मिलेगी।
जी। जी।
और प्रोसेसिंग में काम करने की आवश्यकता है।
हम्म।
और अगर हम बहुत छोटे लेवल पे बात करें तो गेहूं का दलिया, गेहूं का सूजी, जौ का दलिया, जौ का सूजी, छोटे-छोटे कुकीज़, बेकरी यूनिट बना करके भी हम ये कर सकते हैं।
हम्म।
और हमने बहुत सारे महिलाओं को भी ट्रेन किया, इस दिशा में प्रयास हमारा भी है और इस तरह के सहयोग की आवश्यकता है।
जी।
और एक अमूल चूक बात इसमें यह है कि पूरे फसल प्रणाली को अगर देखें तो सरकार आपको शुरू से मदद कर रही है, चाहे वो किसाई, किसान की सिंचाई योजनाओं के माध्यम से आपको सहायता कर रही है, बहुत सारे माइक्रो इरिगेशन फैसिलिटीज़ दी गई है जिसमें अब गेहूं भी उगाया जा रहा है, जौ भी उगाया जा रहा है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
स्व-, मृदा स्वास्थ्य कार्ड के माध्यम से हम ये निर्धारित कर सकते हैं कि कहाँ क्या देना है, क्या नहीं देना है, ब्लैंकेट रिकमेंडेशन नहीं है।
हम्म।
उसके बाद अगर फसल बीमा योजना ले लेते हैं तो हमारा कोई नुकसान होता है तो उसकी भरपाई भी दो प्रतिशत हमको प्रीमियम देना है और सरकार की तरफ से हो जाती है।
जी।
तो इन सारे चीज़ों को अगर हम अपनाते हैं तो मुझे लगता है कि निश्चित तौर पे गेहूं के माध्यम से भी बहुत हद तक आमदनी बढ़ाई जा सकती है।
बिल्कुल, देखिए काफ़ी हद तक आप अपनी जो आमदनी है उसको बढ़ा सकते हैं, गेहूँ और जौ की भी अगर ख़ासतौर से हम यहाँ बात करें, लेकिन ये तमाम बातें हैं, ऐसी बातें जिनका ख्याल आपको रखना होगा और ख्याल सिर्फ अभी की स्थिति को देखते नहीं बल्कि जो शुरुआत से ही जब आप बिजाई की हम कह सकते हैं शुरुआत करते हैं या सोचते हैं कि जब गेहूँ की फसल लेनी है उसकी किस्म आपको कौन सी लेनी होगी, क्योंकि अब हमारे पास उन्नत किस्में उपलब्ध हैं, उसके लिए आपको ज़रूरी है कि आप पूरी जानकारी आपके पास हो, किस क्षेत्र के लिए आपको कौन सी उन्नत किस्म का चयन करना है, बीजोपचार उसमें करना है, और फिर जिस तरह के प्रबंधन जो हमारे विशेषज्ञों ने यहाँ पर हमारे जो किसान हैं उनको सुझाए हैं, तो ज़ाहिर तौर पर जो लक्ष्य है ना सिर्फ उस लक्ष्य को हम हासिल कर पाएंगे, बल्कि गेहूँ और जौ के ज़रिए भी हम कह सकते हैं जो हमारे किसान हैं अपनी फसल के ज़रिए एक अच्छा मुनाफा या अपनी आमदनी को दोगुना कर सकेंगे। और इस आज के कार्यक्रम में हमारे जो तमाम विशेषज्ञ, आप सभी ने इतना कीमती वक्त इस कार्यक्रम के लिए दिया और तमाम जो हम कह सकते हैं समस्या भी यहाँ पर सुझाई हमारे किसानों के लिए, क्या-क्या सावधानी उनको रखनी होगी, ये तमाम जानकारी आपने दी। इसके लिए आप सभी का बहुत-बहुत शुक्रिया, बहुत-बहुत आभार। तो उम्मीद यही करते हैं जो हमारे किसान हैं वो और बेहतर ढंग से जान पाए होंगे कि कौन सी अगर समस्या अगर आपके फसल में आ रही है वहाँ पर आपको क्या करना होगा, किस तरह की सावधानी अपनानी होगी, जिससे ना सिर्फ आपकी जो लागत है, क्योंकि हम कह सकते हैं फोकस इसी पर है, जो पहली लागत है आपकी, जो खर्च है पहले वो कम किया जाए। लागत जैसे ही कम होगी आपका मुनाफा अपने आप बढ़ेगा और उसके लिए ज़रूरी ही कि आप भी जागरूक रहें, सजग रहें। फिलहाल के लिए आज विचार विमर्श में इतना ही, दीजिए इजाज़त, नमस्कार।